गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम एसएसटी का चैप्टर टेन का नेक्स्ट पैराग्राफ स्टार्ट करेंगे। इसके आगे का कल हमने पोएम पढ़ लिया था। पोएम आई होप पोएम सबको समझ में आया होगा। आज हम नेक्स्ट पैराग्राफ स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट पैराग्राफ क्या है? Here are here are four friends. Here means यहाँ, आर मीन्स है, फोर मीन्स चार, फ्रेंड्स मीन्स मित्र। यहाँ कितने मित्र हैं, कितने फ्रेंड्स हैं? वन टू थ्री फोर। कितने हैं? फोर। यहाँ फोर फ्रेंड्स हैं। They live in the same neighbourhood. Way, they means way, live means रहते हैं, इन मीन्स में, द सेम मीन्स समान, नेबरहुड मीन्स मोहल्ले में। वे सेम मोहल्ले में रहते हैं, सेम नेबरहुड में रहते हैं, वे एक ही मोहल्ले में रहते हैं। They celebrate all festivals together. They means way, celebrate means मनाते हैं, ऑल मीन्स सभी, फेस्टिवल मीन्स त्योहारों को, टुगेदर मीन्स साथ में। वे सभी त्योहारों को साथ में मनाते हैं। ठीक, वे सभी त्योहारों को साथ में मनाते हैं। आइए आगे देखते हैं। Anna prays in a church. Anna prays means प्रार्थना करता है, इन मीन्स में, अ चर्च मीन्स चर्च में। अन्ना चर्च में प्रार्थना करता है, अन्ना एक चर्च में प्रार्थना करता है। Salim prays in a mosque. Salim prays means प्रार्थना करता है, इन मीन्स में, ए मीन्स एक, मॉस्क्यू मीन्स मस्जिद में। सलीम एक मस्जिद में प्रार्थना करता है। Manjeet prays in a gurdwara. Manjeet prays means प्रार्थना करता है, इन मीन्स में, ए मीन्स एक, गुरुद्वारा मीन्स गुरुद्वारा में। मंजीत एक गुरुद्वारे में प्रार्थना करता है। Pihu prays in a temple. Pihu prays means प्रार्थना करती है, इन मीन्स में, अ टेम्पल मीन्स एक मंदिर में। पीहू एक मंदिर में प्रार्थना करती है। They go to different places to pray. They means way, go to means जाते हैं, डिफरेंट मीन्स विभिन्न, प्लेसेस मीन्स स्थानों पर, टू प्रे मीन्स प्रार्थना के लिए। वे प्रार्थना के लिए विभिन्न स्थानों को जाते हैं, विभिन्न स्थानों पर जाते हैं। However they pray to the same God. However means तथापि, दे मीन्स वे, प्रे मीन्स प्रार्थना करते हैं, to the same God means same God से, सेम ईश्वर से, समान भगवान से। तथापि वे सेम गॉड से प्रे करते हैं, सेम गॉड से प्रेयर करते हैं, प्रार्थना करते हैं।
There is only one God. There means यहाँ, is means है, ओनली मीन्स केवल, वन मीन्स एक, गॉड मीन्स ईश्वर। यहाँ केवल एक ईश्वर है। People call, people call God by different names. People means लोग, कॉल मीन्स पुकारते हैं, गॉड मीन्स ईश्वर को, बाय मीन्स द्वारा, डिफरेंट मीन्स विभिन्न, नेम्स मीन्स नामों से। लोग ईश्वर को विभिन्न नामों से पुकारते हैं, जबकि ईश्वर एक ही है, गॉड एक ही है, लेकिन उसके नाम कई हैं, उसके डिफरेंट नेम होते हैं, ठीक। और लोग उनको डिफरेंट डिफरेंट नेम से पुकारते हैं। आइए एक बार और रिपीट करते हैं। हियर आर फोर फ्रेंड्स, यहाँ फोर फ्रेंड्स हैं। They live in the same neighbourhood, way same मोहल्ले में रहते हैं, समान मोहल्ले में रहते हैं। They celebrate all festivals together, वे सभी त्योहारों को साथ में मनाते हैं। Anna prays in a church, Anna एक चर्च में प्रे करता है। Salim prays in a mosque, Salim एक मस्जिद में प्रार्थना करता है। Manjeet prays in a gurdwara, Manjeet gurdwara एक गुरुद्वारा में प्रार्थना करता है। Pihu prays in a temple, Pihu एक मंदिर में प्रार्थना करती है। They go to different places to pray, वे प्रार्थना के लिए विभिन्न स्थानों पर जाते हैं। However they pray to the same God, तथापि वे सेम गॉड से प्रार्थना करते हैं, वे समान गॉड से प्रार्थना करते हैं। यहाँ देखिए क्या लिखा गया है, there is only one God, यहाँ केवल एक ही ईश्वर है। People, people call God by different names, लोग उन्हें विभिन्न नामों से पुकारते हैं, लोग गॉड को विभिन्न नामों से पुकारते हैं। ओके, इतना समझ में आ गया। आइए अब आपका क्लास वर्क देखते हैं। तो आज आपके क्लास वर्क में क्या मिला है, चैप्टर टेन है प्लेसेस ऑफ वर्शिप, पूजा के स्थान। इस चैप्टर में आपके, आपको क्लास वर्क में क्या मिला है, क्वेश्चन आंसर मिला है। क्वेश्चन आंसर में आपको क्या करके लाना है। फर्स्ट क्वेश्चन है how many friends are there. How many means कितने, फ्रेंड्स मीन्स मित्र, आर मीन्स है, there means यहाँ, वहाँ कितने मित्र हैं, ठीक। तो आप क्या लिखोगे, क्वेश्चन में है how many friends are there, तो आप लिखोगे देयर आर फोर फ्रेंड्स। कितने फ्रेंड्स थे, कितने फ्रेंड्स हैं, फोर फ्रेंड्स है, ठीक। तो आप लिखोगे देयर आर फोर फ्रेंड्स, ठीक। सेकेंड है who prays in a church. Church में कौन प्रे करता है, चर्च में कौन प्रे करता है, अन्ना, ठीक। तो आप क्या लिखोगे, Anna prays in a church. क्या पूछा है, who prays in a church, तो आप लिखोगे Anna prays in a church. Third है who prays in a mosque, मस्जिद में कौन प्रे करता है, कौन प्रार्थना करता है, तो आप लिखोगे Salim prays in a mosque. कौन मस्जिद में प्रे करता है, सलीम। ठीक, फर्स्ट है how many friends are there, तो आप लिखोगे there are four friends. Second है who prays in a church, Anna prays in a church. Third है who prays in a mosque, तो Salim prays in a mosque. आइए आपका होमवर्क देखते हैं। होमवर्क में आपको क्या क्वेश्चन मिला है? होमवर्क में आपको टू क्वेश्चंस करके लाने हैं। फर्स्ट क्या है, who prays in a gurdwara. ठीक, who prays in a gurdwara. Gurdwara में कौन प्रेयर करता है, कौन प्रे करता है, कौन प्रार्थना करता है गुरुद्वारा में? गुरुद्वारा में मंजीत प्रार्थना करता है। तो आप क्या लिखोगे? Manjeet, Manjeet prays in a gurdwara. क्या लिखोगे? Manjeet prays in a gurdwara. Question क्या है? Who prays in a gurdwara, तो आप लिखोगे Manjeet prays in a gurdwara. Second है who prays in a temple. Temple में कौन प्रार्थना करता है? तो वो एक लड़की है, तो टेम्पल में कौन प्रार्थना करती है? पीहू। तो आप लिखोगे Pihu prays in a temple. क्या लिखोगे? Pihu prays in a temple. ये आपका होमवर्क है। ओके, समझ में आ गया? Thank you.